पंगर जी आपका चंदोली में स्वागत है अभी समाजवादी पार्टी के राम गुपाजी बरिश निता हुआ थे उनका कहना है कि भार्टी जन्ता पार्टी को अखिलेश का फोबिया हो गया चाहे वो बड़े निता हो चाहे छोटे निता क्या कहना है अब देखे इसमें अब ये सपा के नेता सपा की ही बाते अब उस पर मुझे कोई कमेंट नहीं करना है ये सब चीजों का पता तो अब 10 मार्च को लगी जाना है और मैं इतना कह सकता हूँ आपको देखे मैं नौइडा गाजियाबाद से देखते हुए मैं लखनो बनारस आज कह सकता हूँ कि समाजबादी पार्टी 370 और 341 की तरह है इतिहास के पन्ने में शामिल होने वाली है कल आपके राष्टिये ध्याग जी जीपी नटा जी आदे उन्होंने कहा कि अखिलेस यादो जो है आतंकियों का साथ देते हैं उनके मुकदमे वापस लेते हैं बिलकुर मैंने कहा है कि समाजबादी पार्टी यह इतिहास के पन्ने में शामिल हो जाएगी और जहां तक रही बात हमारे तो उन्होंने जो कहा है बिल्कुल ठीक है और उत्तर प्रदेश के जंता ने देखा है कि किस तरीके से आतंखवादियों को छुडाने की वकालत करते हैं बोट मांगने के लिए जिन्ना जैसे नाम को भी उठाने में परहेच समाजवादी पार्टी के नेता नहीं करते हैं और इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ कि हमारे राश्टरबाद में उनको खोट और आतंखवाद में बोट दिखाई देता है तो ऐसे लोगों को इस चुनाओं में मोहतोर जबाब देने के लिए जंता त्यार है और इसलिए मैं बहुत विश्वास से कहता हूँ कि इतिहास के प संकेत देती है कि भारतिय जनता पार्टी कहीं 300 से ऊपर और 350 के आसपास हमारी सीटे होगा बिलकुल पूरे विश्वास के साथ पर कह सकता हूँ